हेलो एवरीवन, आज है फर्स्ट सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं रेलवे सेक्टर से जुड़ी हुई दो कंपनियों के बारे में। एक है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन, इक्कीस रुपए का ये शेयर है, और दूसरी है Rail Vikas Nigam, बत्तीस से तैंतीस रुपए के आसपास ये भी ट्रेड कर रहा है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इन दोनों ही कंपनियों के बारे में कि खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं, और जिन लोगों ने ऑलरेडी खरीदारी करके रखी है उनको यहाँ पर क्या करना चाहिए। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो इक्कीस रुपये सत्तर पैसे के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन का, और एक महीने में देखें तो साढ़े तीन परसेंट के आसपास की तेजी है। देखो टूट कर ये बीस के आसपास गया था, वापस तेजी दिखा दी इसने। और एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में कई बार ऐसा हुआ है कि ये शेयर बीस से इक्कीस के रेंज में भटकता नजर भी आया था। अभी हाल फिलहाल में ये उन्नीस रुपए तक गया था, और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो मैंने कहा है कि देखो अगर उन्नीस बीस रुपए का शेयर जब भी ये होगा बढ़िया मौके होंगे बाइंग के। अब देखिए तीन साल पुराना ये शेयर तो नहीं, लेकिन जब भी ये पहुंचा है इस लेवल पर खरीदारी के मौके जरूर बनते नजर आए, और हमेशा इसने वहां से बाउंस बैक दिखाया भी है। लेकिन ये एक्सपेक्ट करना इस कंपनी से कि ये डबल हो जाएगा, तीन गुना हो जाएगा, पचास होगा, साठ का होगा, ये नहीं होने वाला है। ठीक है, याद रखिए ये शेयर जब भी उन्नीस बीस इक्कीस की रेंज में होगा बाइंग के मौके बनेंगे। जब भी चौबीस पच्चीस छब्बीस के आसपास आए जाएगा प्रॉफिट लेकर भागने वाले मौके बनेंगे, वो भी शॉर्ट टर्म के लिए। लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि बेचने की जरूरत नहीं है, भले ही चौबीस पे जाए, मैं कहूंगा कि रखे रहो इसको, ठीक है, क्योंकि एक वक्त ऐसा भी आएगा जब इस रेंज को तोड़ के ये और बड़ी रफ्तार दिखा देगा, और सालाना ही आपको अच्छा डिविडेंड तो पे कर ही रहा है। लार्ज कैप शेयर है, अट्ठाईस हजार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, सत्तर लाख का इसका वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है। कंपनी के प्रॉफिट भी शानदार है, रेवेन्यू भी शानदार है। जून क्वार्टर में पांच हजार छह सौ सत्ताईस करोड़ का रेवेन्यू था, जो अब तक का सबसे हाईएस्ट था। प्रॉफिट भी एक हजार छह सौ साठ करोड़ के थे, एक ही क्वार्टर की बात कर रहा हूं मैं, और वो भी अब तक का सबसे हाईएस्ट था, जो कि देखा जाए तो बहुत अच्छी बात है। इतना ही नहीं, अगर हम देखें तो प्रमोटर की 86.36% की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? सरकार है, यहाँ पर सरकारी कंपनी है, डूबने का खतरा ना के बराबर, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। 1.02% की होल्डिंग एफआईएल के पास है, 2.04 म्यूचुअल फंड, 1.22 इंश्योरेंस कंपनी के पास देखने को मिल रहा है। IRFC अगर हम देखने की कोशिश करें तो according to money control user सिर्फ नौ प्रतिशत लोग ही है जो बेचने की बात कर रहे हैं, वरना हर कोई कह रहा है खरीदो, खरीदारी करी है तो बने रहो। कंपनी के रेवेन्यू अगर आप देखो तो लगातार बढ़ रहे हैं, हर साल का रेवेन्यू पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा रहा है, और इवन 2022 फाइनेंशियल ईयर में इसने बहुत बड़ा रेवेन्यू कमाया, बीस हज़ार तीन सौ करोड़ के आसपास का। और देखा जाए तो दो हज़ार तेईस में भी कंपनी के रेवेन्यू बढ़ेंगे, क्योंकि पहले ही क्वार्टर में पाँच हज़ार छह सौ करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू इसने दिखाया है। प्रॉफिट भी आप देखो तो भैया बढ़ बेहतर है।
बेहतर है ये। 6000 करोड़ से भी ज़्यादा का मुनाफा इसने कमाकर दिखाया है और अभी भी पहले क्वार्टर में 1600 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू है, जो डेफिनेटली कह सकते हैं कि इसकी एवरेज से तो ज़्यादा ही है। IRFC के बारे में अगर हम देखें, डिविडेंड की अगर मैं बात करूं तो कंपनी ने डिविडेंड भी अनाउंस किया है। हर उस आदमी को डिविडेंड मिलेगा जिसने 15 सितंबर से पहले यहां पर बाई करा होगा, वो भी 63 पैसा पर शेयर का। पिछले साल इसने दो बार डिविडेंड पे किया था, इस बार सिर्फ एक ही बार अभी तक किया है। पिछले साल फरवरी में एक रुपये पाँच पैसे का डिविडेंड था, उसके बाद नवंबर में दोबारा 77 पैसे का इसने डिविडेंड दिया हुआ है। तो बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। और मैंने पहले भी कहा था कि अगर जब भी 20 रुपए के आसपास हो खरीदारी के मौके बनेंगे, और अगर आप ये काउंट करो कि ये अगर साल भर में आपको एक रुपए का भी डिविडेंड पे करेगा तो डेफिनेटली कह सकते हो कि आपको अच्छा रिटर्न यहाँ पर मिल चुका है। और एटलीस्ट लॉन्ग टर्म में धीरे धीरे ही सही लेकिन ग्रोथ देखने को मिल सकती है, लेकिन धीरे धीरे होगी, यहाँ पर एकदम से कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन यही कहूंगा कि आपकी जो बाइंग है वो महंगी नहीं होनी चाहिए। खरीदारी करने का सही मौका है कि शेयर ओवरबोर्ड में नहीं है। 4.59 का पी है और सेक्टर पी 21 का, मतलब सस्ता है, ये सस्ता है। यहाँ पर आप देखो तो 100% एनालिस्ट जो है वो खरीदारी करने की भी बात कर रहे हैं। लॉन्ग टर्म में पैसा बना भी है, करंट प्राइस भी अभी इसकी कम ही है। होल्डिंग के बारे में अगर देखें तो अच्छी holding promoter, mutual fund, domestic हर किसी के पास है। हालांकि प्रमोटर की जो 86.36% की होल्डिंग है वो डेफिनेटली आने वाले दिनों में कम हो सकती है, क्योंकि SEBI का ही रूल है 75% से ज़्यादा की होल्डिंग नहीं होनी चाहिए। तो देखते हैं कि सरकार अपनी होल्डिंग आने वाले वाले दिनों में किस तरीके से कम करेगा। लेकिन यही कहूंगा मैं आपसे, खरीदारी करी है, बने रहिए। फ्रेश बाइंग के मौके अगर 20 रुपए के आसपास दोबारा पहुंचते हैं तो दोबारा खरीदारी के मौके बन सकते हैं। Rail Vikas Nigam, ये इसका बड़, ये इसका बड़ा भाई है। बत्तीस तैंतीस का ये शेयर है और एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Rail Vikas Nigam के शेयर में तकरीबन साढ़े पाँच से छः परसेंट का ग्रोथ है। एक झटके में तेजी बनी थी, तीस रुपए से तैंतीस तक गया है ये अभी हाल में देखा जाए तो। और इवन एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में Rail Vikas Nigam के शेयर में 16 से 17 परसेंट का ग्रोथ है। जब भी टूटा है, बीच में जब भी टूटा था ये। और देखो मैंने पहले भी कहा था कि तीस रुपए के नीचे अगर जाता है Rail Vikas Nigam तो मुझे लगता है कि बढ़िया मौका होगा बाइंग का लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि डिविडेंड अगर आप देखो तो इस साल इसने बहुत ही बेहतरीन डिविडेंड भी पे किया हुआ है। यहाँ पर अगर आप नजर करेंगे तो ये मिड कैप शेयर है, 6,870 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम 40 लाख के आसपास देखने को मिल रहा है। रेवेन्यू प्रॉफिट दोनों ही शानदार है, 300 करोड़ का इसने रेवेन्यू कमाया है और सॉरी प्रॉफिट कमाया है और 4,640 करोड़ का रेवेन्यू है जो कि कम हुआ है इस बार, क्योंकि पिछले क्वार्टर में 6,435 करोड़ का था, मतलब 28% की गिरावट आई है इनके रेवेन्यू में और प्रॉफिट में भी 21% की गिरावट है।
उम्मीद करते हैं कि धीरे धीरे कंपनी के प्रॉफिट और रेवेन्यू दोनों ही बढ़ना शुरू हो जाएंगे। 78.20% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है। प्रमोटर कौन है? सरकार है। यहाँ पर एक भी शेयर गिरवी नहीं है और सरकार और थोड़ी सी क्वांटिटी अपनी कम कर सकती है, 75% पर अपनी होल्डिंग जो है उसको लेकर आ सकती है। इंश्योरेंस कंपनी के पास बहुत बड़ी होल्डिंग है, यहाँ पर 8.14% की बहुत बड़ी होल्डिंग जो है वो इंश्योरेंस कंपनी यहाँ पर होल्ड करके रखती है। रेल विकास निगम के बारे में अगर हम देखें तो रेल विकास निगम के जो रेवेन्यू है वो हमेशा बढ़ते ही जा रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है। 19,380 करोड़ का रेवेन्यू फाइनेंशियल ईयर 2022 में रहा था और नेट प्रॉफिट भी देखें तो 1080 करोड़ का प्रॉफिट भी हमें देखने को मिल रहा है। डिविडेंड की भी अगर आप बात करो तो डेफिनेटली बहुत बड़ा डिविडेंड पे किया है इसने। 2020 में इसका जो डिविडेंड था वो एक रुपये चौदह पैसे था। 2021 में इनका जो डिविडेंड था दो बार पे किया, पहले एक रुपये चौदह पैसे, फिर बाद में 44 पैसे का पे किया। इस बार मार्च में ही शुरुआत में ही 1.58 रुपीज़ का डिविडेंड पे किया है। हो सकता है कि नवंबर में दोबारा ये डिविडेंड पे करे। तो देखा जाए तो जिनकी बाइंग कम प्राइस पर है उनको डेफिनेटली काफ़ी अच्छा फायदा हो भी रहा है। और अगेन ये शेयर ग्यारह रुपये तक चला गया था कोविड के वक्त, अगर आपको पता हो तो। और मैं यही कहूँगा कि देखो ये लॉन्ग टर्म का खिलाड़ी है, बस शर्त सिर्फ इतनी है कि आपकी जो बाइंग है वो नीचे की तरफ होनी चाहिए, सस्ते दाम पर होनी चाहिए और डेफिनेटली आपको अच्छा रिटर्न यहाँ पर मिल सकता है। आप खुद सोचिए कि अगर आपकी बाइंग पंद्रह रुपए के आसपास की हो यहाँ पर, और यहाँ पर आपको ये ऑलरेडी डेढ़ रुपए का डिविडेंड पे कर चुका है, मतलब दस परसेंट का आपको यहाँ पर सिर्फ डिविडेंड मिल गया। इतना भैया आपको बैंक एफडी भी नहीं देता है, ठीक है। तो बेहतरीन चीज़ है और आपकी जो बाइंग है वो सस्ती होनी चाहिए, महंगी नहीं। 5.80 का इसका पी है जो कि सेक्टर पी इक्कीस के मुकाबले तो कम ही है और इसलिए 100% एनालिस्ट भी जो है वो खरीदारी करने की बात कर रहे हैं। शेयर होल्डिंग की बात करें तो अच्छी खासी होल्डिंग प्रमोटर और हर किसी के पास देखने को मिल रही है। ओवरऑल मैं इतना ही कहूंगा कि दोनों ही कंपनी बेहतर है, चाहे इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन हो या फिर चाहे रेल विकास निगम हो, लेकिन आपकी जो बाइंग प्राइस है वो यहाँ पर महंगी नहीं होनी चाहिए। अगर आपको इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन बीस रुपए के आसपास मिलता है, बेहतर मौके है वो बाइंग के। अगर आपको ये तीस रुपए के आसपास मिलता है रेल विकास निगम, बेहतर मौके है वहां पर बाइंग के। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और दोनों में से कौन सी कंपनी आपको पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मैं IRCTC के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो लेकर आऊं तो उसके बारे में आप मुझे कमेंट में IRCTC जरूर लिखेगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और दोनों में से कौन सी कंपनी आपको पसंद है अगेन आप कमेंट में लिखकर भी बता सकते हैं। Thank you.